गाईज आप लोगों ने अक्सर पुलिस वालों को भी ट्रैफिक रूल्स को तोड़ते हुए देखा होगा और मज़े की बात यह है कि ट्रैफिक पुलिस वाले उन पुलिस वालों को कुछ भी नहीं कहते लेकिन थांबा हर जगा पे ऐसा नहीं होता इस इमेज को ध्यान से देखिए इस इमेज में एक ट्रैफिक पुलिस वाला दूसरे पुलिस अफसर का चालान काटता हुआ दिख जाएगा ऐसा इसलिए हुआ कि उस पुलिस वाले ने ट्रैफिक रूल्स को तोड़ा और साथी में हेलमेट भी नहीं पैना और इस इमेज से ये साफ साफ संदेश जाता है कि आप चाहे जो भी हूँ चाहे कुछ भी हूँ आप लोगों को भी रूल्स फोलो करने चाहिए आपका इसके बारे में क्या ख्याल है चैट सेक्शन में लिखना मत भूलिएगा गाइज अकसर मूवीज के लिए हम लोग सुनते कि इस मूवी ने बॉक्स ओफिस पे 100 करोड का बिजनस किया या 500 करोड का बिजनस किया या 1000 करोड का बिजनस किया लेकिन क्या आप जानते कि इस पूरी ही दुनिया में ऐसी कौन सी मूवी है जिसने box office पे worldwide सबसे ज़ादा collection किया है और कितना collection है don't worry मैं आपको बताता हूँ वो है Hollywood की movie Avatar जिसने 2.8 billion यानि की 17,000 करोड रुपे का worldwide business किया है अब आप comparison करके देखे 1000 या 2000 करोड नहीं पूरे 17,000 करोड रुपे का worldwide business guys अगर आपने अभी तक ये movie नहीं देखी है तो जरूर जाके देखेगा क्योंकि जो imagination का इस्तमाल करके movie को परते पे उतारा गया है वो unimaginable है guys ये fact जानके आपको कैसा लगा chat section में लेकना मत भूलेगा guys आप लोगों ने अपनी life में कभी न कभी ATM मशीन तो इस्तमाल की होगी लेकिन क्या आप लोगों ने कभी सूचा है कि ATM मशीन को invent किसने किया था दोवरी मैं आपको बताता हूँ ATM मशीन को invent करने वाले बंदे का नाम था John Shepherd Baron लेकिन इसके अलावा एक interesting factor है जब उसने ATM मशीन को invent किया था तो 6th digit का password system उसने रखा था लेकिन उसकी wife को actually 6 digit का password कभी याद ही नहीं रहता था हाँ initially 4 digit याद रह जाते थे और इसी वज़े से 6 digit का password system बदल के उसने 4 digit का password system कर दिया जो कि आज हम लोग इस्तमाल भी करते है तो उसकी wife की वज़े से हम लोग 4 digit का password system इस्तमाल करते है ये interesting fact जानके आपको कैसा लगा चैट सेक्शन में लिखना मत भूलिएगा ऐसी घटना है साल 2015 की जब Benjamin Namak एक अमेरिका ने Red Bull Company के उपर case फाइल कर दिया और case में उसने ये कहा कि मैं पिछले 10 साल से Red Bull पी रहा हूँ लेकिन मेरे तो कोई wings यानि की punk आई नहीं actually हुआ कुछ ही हूँ था कि उस टाइम पे Red Bull Company का tag line था Red Bull gives you wings मतलब अगर आप Red Bull पीते हैं तो आपके wings आ जाएंगे और उस बंदे का ये कहना था कि मैं पिछले 10 साल से इंतिजार कर रहा हूँ मेरे तो कोई punk यानि की wings आई नहीं और actually कोई मजाकिया case नहीं था सच में Red Bull Company को इस चीज के लिए उस बंदे को 13 million dollars यानि की लगबग 90 करोड रुपे का हरजाना देना पड़ गया था हैना इंट्रस्टिंग फेक्ट ये फेक्ट चानके आपको कैसा लगा चैट सेक्शन में लिखना मत भूलेगा सिग्रेट हमारे स्वास्ते के लिए बहुत जादा हानिकारक होती है और उसे हमें नो डाउट कभी भी कंजूम नहीं करना चाहिए लेकिन क्या आपने कभी गोर किया है कि लोग जब सिग्रेट पीने के बाद बचेवे छोटे से टुकडे को सड़क पे फैक देते हैं तो वही छोटा सा टुकडा चिडिया उठाके लेके जाती है पर सवाल यह है कि चिडिया उस टुकडे का करती क्या है थांभा वो पीती नहीं है एक्चली चिडिया उस छोटे से टुकडे को ले जाके अपने घोसले में रख देती है ताकि परजीवियों को यानि की पैरसाइट्स को वो भगा सके उस चोटे से टुकडे में निकोटीन होता है जो की पेस्टी साइड का काम करता है जो की परजीवियों को घोजले में पनपने ही नहीं देता क्या ये interesting fact इसके पहले तक आपको पता था और अगर नहीं पता था तो chat section में लिखना मत भूलेगा Guys इस Corona की situation में हमें कम सी कम ये तो समझ में आ गया कि हाथों को अच्छे से धोने और उसे साफ करने की क्या एहमियत है और इस चीज को World Health Organization भी admit करती है World Health Organization के हिसाब से अगर आप खाना खाने से पहले अच्छे से साबुन से हाथ धोते हैं तो ये चीज वैक्सिन को लगाने से भी जादा कारगर है World Health Organization ये कहती है कि सिर्फ इतनी सी habit से अच्छे से हाथों को साफ करके खाना खाने की habit से आप सब्तर प्रतीशत विमारियों को रोक सकते हैं है नए इंट्रस्टिंग फैक्ट तो अगली बार जब भी आप खाना खाएं तो प्लीज आप अच्छे से हाथ जरूर धो लें और इसी से ही हम बहुत सारी बिमारियों को दूर भगा सकते हैं ये इंट्रस्टिंग फैक्ट जांक्या को कैसा लगा चैट सेक्शन में लिखना मत भूलेगा